Hello friends, Madhvi Academy 2.0 पर आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में कराने वाली हूँ class 12th के अंतर्गत harshvardhan ka charitra chitran। ये क्वेश्चन ऐसा है हर साल पेपर में आता है, या नायक का बोला जाएगा या नायिका का। नायक है तो harshvardhan, नायिका है तो राजश्री का आपको करना होता है। त्यागपति के अंतर्गत या तो सर्ग करने होते हैं या फिर एक चरिचित्रण मिलता है, जैसे आपको टेंथ क्लास में मुक्तियुद्ध का करना होता है ना, वैसे ही। तो इसमें आप पांच सर्ग बिल्कुल स्किप कर सकते हो, ये आपको अच्छे से कर लेना है। हेडिंग में आप जब करोगे तो आपको फुल मार्क्स फाइव मिल जाएंगे, ठीक है। राजश्री का मैं इसके बाद आपको प्रोवाइड करवा दूंगी। ग्रामर पूरी अपलोड है हिंदी इंग्लिश की, तो कर लीजिएगा। इसके बाद मैं आपको हिंदी का पेपर भी सॉल्व करवाऊंगी, किस तरीके से क्या आता है, और मैंने ट्रिक से करवा रखा है संधि वगैरह, तो कर लीजिए। तो स्टार्टिंग में आप लिखेंगे रामेश्वर शुक्ल द्वारा ये रचित है, ठीक है। रामेश्वर शुक्ल अंचल द्वारा रचित है। tyagpathi khandkavya का नायक सम्राट harshvardhan है, ये आपको पता होना चाहिए, एमसीक्यू में पूछ लिया जाता है। हेडिंग इसकी बहुत ही ईजी है, ईजिली आप कर लेंगे। आदर्श पुत्र एवं भाई, तो आप लिखेंगे सम्राट harshvardhan सर्वप्रथम आदर्श पुत्र एवं भाई के रूप में हमारे सम्मुख का मतलब है सामने आते हैं, ठीक है। यहाँ पे सामने लिख सकते हो आप। अपने पिता की अस्वस्थता का समाचार पाकर वे शीघ्र ही शिकार से लौट आते हैं, मतलब पिता बीमार थे, ये खबर सुनकर वो तुरंत शिकार से लौट आते हैं। आपको सुनते सुनते ही याद हो जाएगा। और तुरंत उनका उपचार करवाते हैं। दूसरी ओर वो अपनी माता के भी आत्मदाह का समाचार सुनकर व्याकुल हो जाते हैं, मतलब माता भी इनकी आत्मदाह कर लेती हैं, पिता भी बीमार होते हैं, तो इसलिए वो परेशान हो जाते हैं। और तभी अपनी बहन राजश्री को आत्मदाह से बचाते हैं, मतलब अपनी बहन को तो बचा लेते हैं ये। उसके बाद अपना सारा राज्य सौंप कर बहन के प्रति अपने प्रेम का परिचय देते हैं, ठीक है। कौन? harshvardhan. तो इस प्रकार इन्होंने आदर्श पुत्र और भाई की भूमिका निभाई थी। किस प्रकार अपनी बहन को बचाते हैं, ठीक है, अपने पिता का उपचार करवाते हैं, तुरंत शिकार से लौट आते हैं। तो इस तरीके से ये वाली हेडिंग हो जाएगी। और ये कोटेशन है, कोटेशन से क्या होता है, आपको अच्छे मार्क्स मिलते हैं। माँ के लिए बोला था, मुझे मंद पुण्य को छोड़ना माँ तुम भी जाओ, छोड़ो बेचारी मुझे चरण से लिपटाओ। सेकंड हेडिंग आप लिखेंगे योग एवं कुशल शासक। तो पिता और भाई की मृत्यु के पश्चात यानी बाद हर्ष राजा बने थे। उनका शासन सुख समृद्धि और शांति से भरपूर था, मतलब कोई भी कमी नहीं थी, और सदैव वो प्रजा के कल्याण में लगे रहते थे और स्वयं को प्रजा का सेवक समझते थे, ठीक है, सिंपल है। थर्ड हेडिंग है साहस, साहसी, पराक्रमी और धैर्यशाली। इसी से आपको बना के लिख देना है। सम्राट harshvardhan अपने साहस, शौर्य एवं धैर्य के कारण बहुत ही प्रसिद्ध हैं। ये विदेशियों से मातृभूमि की रक्षा करके इन्होंने अपने अपूर्व साहस का परिचय दिया था। विदेशियों से रक्षा की थी मातृभूमि की। संपूर्ण भारत को एक सूत्र में बांधा था, जो बिखरा हुआ था उसको एक सूत्र में बांधा था, ठीक है। तो पराक्रमी रूप प्रस्तुत किया था इन्होंने। फिर उसके बाद पिता की मृत्यु, माँ के अग्निदाह, बहनों की मृत्यु और प्रिय भाई राज्यवर्धन की मृत्यु, इतने सारे उन्होंने दुख झेले थे।
तो आज सभी महान संकटों को हर्ष ने अकेले झेलकर धैर्य का परिचय दिया था, मतलब अपने धैर्य नहीं खोया था। इतनी सारी मृत्यु उन्होंने देखी थी, ठीक है, अपनी माँ की देखी थी, बहनों की देखी थी, भाई की देखी, तो इस तरह से आप बना के लिख देंगे। नेक्स्ट हेडिंग, आप हेडिंग में लिखोगे फुल मार्क्स मिलेंगे। कर्तव्य निष्ठ धर्मपरायण, इसलिए मैं आपको कहती हूँ कि सर्ग आप बिल्कुल याद मत करो, ठीक है। सम्राट हर्ष ने आजीवन मतलब पूरा टाइम अपने कर्तव्य का पालन किया था। प्रारंभ में उन्होंने इच्छा ना होते हुए भी राज्य का भार संभाला था, इच्छा नहीं थी फिर भी संभाला था, और दुख के समय भी अपने कर्तव्य को निभाया था। और ये अपनी बहन के लिए बोला था जब वो चली जाती हैं, मैं स्वयं जाऊंगा बहन को ढूंढने वन प्रांत में, पाई बिना उसको ना क्षणभर हो सकूंगा शांत में, मतलब जब तक उनको ढूंढ नहीं लूंगा तब तक मैं वापस नहीं आऊँगा। ये अपनी बहन के लिए बोलते हैं। ये लास्ट हेडिंग है, त्यागी, दानी और दृढ़ निश्चयी। हर्ष का जीवन त्याग, दान और दृढ़ निश्चय की गाथा है। बिखरे हुए भारत को एक करने का दृढ़ निश्चय करके इन्होंने अपने क्षत्रिय धर्म का पालन किया था या परिचय दिया था। और भाई की मृत्यु का समाचार सुनकर उन्होंने जो प्रतिज्ञा की थी उसको भी पूरा किया था, ठीक है। उसके बाद लिख देना, इस प्रकार हर्ष का चरित्र एक वीर योद्धा के रूप में आदर्श पुत्र, आदर्श भाई, त्याग भावना से युक्त एक ऐसे महान शासक का है जिसके लिए प्रजा की सुख सुविधा सबसे ऊपर है, ठीक है। इस तरीके से आप लिखेंगे तो फुल मार्क्स आपको मिल जाएंगे। राजश्री का मैं इसके बाद करवा दूंगी और हिंदी का एक पेपर सोल्यूशन करवाऊंगी प्री बोर्ड का, उससे आपको आइडिया लग जाएगा क्वेश्चन किस तरीके से आएंगे, डिक्टो वैसा ही आपको मिलेगा, ठीक है। तो देख लीजिएगा। Thank you so much.